हेलो एवरीवन, आज rituraj vasant की बात करेंगे और इस पर हम एक निबंध पर चर्चा करेंगे। देखा मधुर बसंत सुहाई, पवन चले सुखदाई, डाली डाली डोल रही है कली कली विकसाई। चहक उठे पंछी पेड़ों पर, अरुण धूप है छाई। आहा शीत है भागा घर को, मीठी मधुर ऋतु आई। भूमिका, भारतवर्ष ऋतुओं का देश है। संसार के सभी देशों से भारत में अधिक ऋतुएं आती हैं। संसार में ऐसा कोई भी देश नहीं है जहां वर्ष में छह ऋतुएं आती हों। ये ऋतुएं अपने अपने समय पर आकर अपना रंग दिखाकर जाती हैं। हर ऋतु अपने समय पर आकर यहाँ की जनता के मन में नए सिरे से उत्साह और काम करने की प्रेरणा भर जाती है। यहाँ के लोग भी ऋतुओं के अनुसार अपने कार्यक्रम निश्चित करते हैं। वसंत ऋतु सभी ऋतुओं में श्रेष्ठ और प्रिय ऋतु मानी जाती है। इसके आगमन पर चारों ओर प्रसन्नता छा जाती है, इसीलिए इसे rituraj vasant कहते हैं। पहला बिंदु है बसंत का आगमन। बसंत ऋतु के आगमन पर चारों ओर खुशियों की लहर छा जाती है। इस समय सर्दी का अंत और गर्मी का आरंभ हो रहा होता है। इस मौसम में सर्दी से कोई ठिठुरता नहीं है और गर्मी किसी का बदन नहीं जलाती है। हर एक व्यक्ति बाहर घूमने फिरने का इच्छुक होता है। यदि इस ऋतु की विशेषता है। दूसरा पॉइंट है प्राकृतिक सौंदर्य। सभी जीव जंतुओं, पेड़ पौधों आदि में नवजीवन का संचार हो जाता है। वृक्ष नए नए पत्तों से लद जाते हैं। फूलों का सौंदर्य तथा हरियाली छटा मन को मुग्ध कर देती है। आम के वृक्षों पर बौर आ जाता है तथा कोयल भी मधुर स्वर में कुहू कुहू करती है। इस सुगंधित वातावरण में सैर करने से बीमारियां भी कोसों दूर भाग जाती हैं। ठंडी ठंडी बसंती पवन मनुष्य की आयु और बल में वृद्धि कर देती है। तीसरा बिंदु है बसंत ऋतु का आनंद। बसंत ऋतु में अपूर्व चैतन्य होता है। प्रकृति की अनोखी छटा प्रायः मानव के मन पर बड़ा प्रभाव डालती है। सरसों अपना पीला दुपट्टा ओढ़ करके प्रकृति प्रेमियों का स्वागत करती है। पक्षी मधुर कलरव के संगीत की साधना करते हुए लगते हैं। मनुष्य ही नहीं, पशु पक्षी भी इस ऋतु में हर्षोल्लास में उछलते और नाचते हैं। इसीलिए कहते हैं कि बसंत ऋतु सब ऋतुओं का राजा है। पश्चात बिंदु है उत्सव। बसंत ऋतु के आते ही विभिन्न उत्सव मनाने का सिलसिला आरंभ हो जाता है। बसंत ऋतु में होली का त्योहार प्रमुख रूप से मनाया जाता है। इस अवसर पर लोग नाच गाकर अपने मन की प्रसन्नता व्यक्त करते हैं। इसी ऋतु में वसंत पंचमी का उत्सव बड़े चाव से मनाया जाता है।
बसंत ऋतु में कवियों की भावना शक्ति भी उत्तेजक हो उठती है। बंगाल में सरस्वती का पूजन किया जाता है। उत्तरी भारत में नवरात्रों का उत्सव भी इसी समय मनाया जाता है। इस अवसर पर लोग शक्ति की देवी दुर्गा की पूजा करते हैं। उपसंहार इस प्रकार से लिखेंगे। निष्कर्ष रूप में कहा जा सकता है कि बसंत ऋतु प्रसन्नता और खुशियों की ऋतु है। मानव जीवन पर इस ऋतु का विभिन्न प्रकार से प्रभाव पड़ता है। इस ऋतु में प्रातः काल में भ्रमण करने से मनुष्यों का शारीरिक तथा मानसिक विकास होता है। व्यायाम के लिए भी यह ऋतु अत्यंत उपयोगी है। इस ऋतु में सबसे अधिक त्योहार मनाए जाते हैं, जिनसे हमें अनेक शिक्षाएं एवं प्रेरणाएं मिलती हैं। अतः इसे ऋतुओं का राजा कहना अतिशयोक्ति नहीं होगी। आज का निबंध rituraj vasant। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में इसी प्रकार की Hindi की जानकारी लेकर। आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। Thank you for watching.